हलो गाईज वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल और आज आप के लिए लेके आयों गेमर्स के लिए इतनी ही प्यारी चीज भाई रेजर बैसलिक्स भाई वीडियो छोड़के मज़ना नाम सुनके सिरफ और सिरफ फंदरा सोर में के अंदर मतलब भाई एक लोकल मार्केट शॉप पर गया वहां पर देखा उनके पास उपन बॉक्स नॉर्मल में रिजर बैसलिक्स था मुझे लगाश है प्रश कोपी होगा या कुछ और होगा तो मैंने उनसे वैसे बातों बातों बुच्छे मैंने को वह यह क्या जुगाड है तो उ अगर आपको विद बॉक्स न बिल चाहिए तो आपको पंदरा सोर में प्रवाइड करा दूँगा अगर आपको विदाउट बिल और बॉक्स के चलेगा तो आप मेरे को हजार उप देदना इमोशन ओ तैमिट भाई हजार रुपे के अंदर तुमारा वाई रेजर का बैज आप करके आती है इक एक चीज वर्किंग में बिलकुन नया निकला ओपन बॉक्स बोल सकते हो बॉक्स को क्या करोगे तो हजार रुपे के अंदर रेजर बैजलिक्स वी थ्री इतना ही तकड़ा माउस उसके पूरी अन्बॉक्सिंग पूरा अपना रिव्यू और आपको ए से अन्बॉक्सिंग तो क्या करूँगा आपको बता चूपो डबा नहीं है आप देख सुप्तियों किती नहीं ही फ्यारी की लुक है यार और यह है वो इन्फिनिटी स्ट्रोल जो मैं आपको बता रहा था आवास सुन रो एक बार ध्यान सुनो यहां पर आपको एक क्लिकएबल जो बटन से इस बार बैजलिक्स ने जो वी थ्री वर्जन निकाला है मैं ओनलाइन चेक कर रहा था वी टू के मुकाबले क्लिक की साउंड है इस बार जो पिछली बार नहीं थी और इस बार जो आपको केबल है वो पैराकोड केबल देखने तो माउस की जो वायर है वो बहुत ही जादा प्यारी है ब्रेडिट टाइप भी है और पैराकोड केबल बूल्टेर्स को बैक सैड में आपको दिखाता हो तो आपको आपको पर कुछ रबर की ग्रिप देखने के लिए मिलती है जो ग्रिप बहुत प्यारी प्रोवाइड कर और सबसे कमाल की चीज़ आपको दिख भी शायर ना रहा हो यहाँ पर एक पूरी RGB की स्ट्रिप जल रही है जो कि माउस के इस बार नीचे है और यहां तक है मतलब पूरे में एक इतनी प्यारी औरा क्रियेट होती है ना यार जब हम माउस को एक सरफेस पर रखते हैं अभी कि वह भी आपको आगे दिखाऊंगा टोटल आपको यह 8 बटन माउस देखने के लिए मिल जाता है और इस बार थोड़ा सा डिफ्रेंट एस के अंदर जल्दी से किसी माउस में देखने के लिए नहीं मिलता आपको यहां पर लेफ्ट और राइट टिल्ट बिल्कुल पास स मेरा काम बहुत ही फास्वावड हो रहा था और 8 बटन माउस कैसे एक यह बटन देखने के लिए मिलता है जो माउस के अंदर है 2 3 4 5 6 7 & 8 एक बटन यह वाला भी है 9 बटन माउस बोल सकते हो क्योंकि यह बटन कौनी यूज करेगा वैसे प्रोफाइल चेंज करने का मतलब आ यहां से लेके यहां तक केवल ही नहीं रही है यह बहुत ही प्यारी मतलब मुझे वाइब और फील प्रोइड कर रहा है एक मैट टेक्शेर के साथ थोड़ा सा आता है हाथ में पकड़के बड़ा या छोटा फील नहीं हो राइट हैंडड वाउस है और यहां पर आपको गेमिंग के टाइम पर बिना टेंशन के इसे यूज कर सकते हो तो गाईज अब सीजा आतो उसके स्पेसिफिकेशन पर और स्पेसिफिकेशन सुनके तो आप हिल ही जाओगे इस बार रेजर बोलता है कि उन्होंने सेकेंड जनरेशन ऑप्टिकल स्विचिस उसके अंदर एक साल में माउस फेल हो रहा है अगर आप गेमिंग करते हो ज्यादा और इसके अंदर एक भी इश्यू नहीं था इसका माउस की वोईस देखने के लिए मिलेगी बटन की है ना क्लिकी और गाईज इस माउस का में हाइलेटिंग फीचर गेमिंग के साथ प्रोड़क्टिव स्क्रोल वील है गाईज अगर मैं इसे आपको सिस्टम पर लगा के दिखाऊंगा यह आटोमाटिकली सिस्टम पर कनेक्ट होते हैं सौफ्टर के थूरू यह आटोमाटिक चेंज होता है ऐसे करूंगा ऑटोमाटिक गूमता जाएगा यह सिरफ लॉजिटेक के अंदर अब चीज रेजर ने कॉपी करी हैं कि वी टू में नहीं था वी थी के अंदर है और गाइस अगर मैं आपसे इसके सेंसर की बात करूं तो इस बार रेजर बोलता है कि रेजर का यह फोकस प्लस अप्टिकल सेंसर है जिसकी ट्वंटी सिक्स थाउजन की डिपी यह है वाई ट्व वन या टू ग्राम के आसपास देखने को मिलता है तो यह लाइटर साइड है क्योंकि लॉजिटेक का जी फाइव टु जो है वह वन ट्वन टी ग्राम के आसपास देखने के लिए मिलता तो इससे लगबख 20 ग्राम हलका है तो आपको फ्लिक शॉट्स में मजा आया आगा इ अब तक जो मैं माउस यूज कर रहा था वह और यह वाला दोनों को इसलिए कंपेर कर रहा हूं क्योंकि यह भी 2100 रुपे का है यह नया लिया था मैंने यह कॉस्मिक बैट का गामा और यह इसके आद कंपेर कर रहा हूं और आप खुद देखो यार इसकी तो फील और लुक यह देखो मतलब इसके श्ट्रेप दिख भी नहीं रही गाइस इसके आगे जो रेजर वाला है रेजर वाले की लुक इतनी ज्यादा प्यारी आ रही है और यही नहीं यह वाला बहुत बलकी और मोटा सा है यह वाला हाट बगड़ के फील भी अच्छी दे रहा और काफी ग लुकार बगड़ के अब मैं डहने और में से और विदाऊड़ बॉक्स ओपन लेने जाओगे तो आरावं पच्छी सो चबजी सो रूपे या तीन हजार तक का मिल जाएगा और यह वला लीने जाओगे विदाऊड बॉक्स तो दोजार पच्छी सो पेच्छी सो बीच अका तो दोनों में 600-800 पर का फरक देखने को मिलेगा तो मैंने का वॉक्षा गया करना है मैंने उसके एसाफ से कितनी सही डील मुझे मिलगी है गाइज बीज अजार वे-क माउस एक जीरोट आगे 2000 रुपए के अंदर तो उसके साफ से बहुत ही जादा मस्त है अब फटफट से आपको मैं इसका सौने स साथ-साथ देखना यहां पर स्क्रीन टीन लगा दूंगा आफ में और हाफ में यहां पे माूस चलता रहेगा है तो घाइस और यहां पर सारे color light effects वगरा देखना और यहां पर कुछ भी बटन पर कुछ भी एसाइन कर सकते हो अपने मरजी से यहां पर अब साथ लूब आपके दिखने के लिए सबसे में यहां पर जो फीचर है वो है स्क्रॉल वी यानि तक देखने के लिए स्मार्ट देखने के लिए मिल जाता है इसके अंदर क्या मैं आपको फटा फट से दिखाता हूं अगर मैं इसे अफ कर दूँआ तो यह काम नहीं करेंगा और करके यहां पर टैक्टाइल पर डाल देता हूं तो देखना गाइस यह टैक्टाइल पर डाला यह व्यों उप्षि जूर्व और जैसे ही मैं इसको यहां पर डाल दोगा टैट्टायल के साथ स्मार्ट्रील पर सब्सक्राइब तो यह दीरे चलेगा नॉर्मल की तरह जैसे तैज करो नहीं को जाएगा ऊप्सक्राइब होगेगा वैसे नॉर्मल द्वारा से लॉग हो गया तो यह तो इन वन मोड के अंदर चला जाएगा तो यह था इसका यह वाला ऑप्षिन अब मैं आपको इक बर्सके परफ्फॉर्मस चाब में लिके चलता हूँ परफॉर्मस चाब के अंदर यहां पर आप सेट कर सकते हो यह है इसका DPI का button इसके through आप यहाँ पर DPI चेंज कर सकते हो और जैसे ही आप इसे दबाओगे आपटी DPI चेंज होगी और आप अपने एसाफ से stages भी सेट कर सकते हो कि आपको कितनी stages में DPI चेंज करनी है और कौन से वाले पर कितनी DPI रखनी है भी चेंज कर सकते हो और मैंने पहला ऐसा माउस देखा है जिसके अंदर X-axis और Y-axis को अब अलग-अलग सेट कर सकते हो भाई पता नहीं है को नहीं करेगा मत मत चाता च्रेडखा नहीं करना गाईज अगर आपको नहीं पता तो आप इसके इंदर सेलेट कर सकते हो यह वह उसी प्यारी चीज़ लगी सिच ओफ लाइटिंग देखेने के मिलता है अगर आपका PC आइडल मोड में है तो यह भी ओफ हो जाएगा साथ में कितनी देर बाद हो वह भी आप सेट कर सकते हो मैंने आफ रखा क्योंकि मुझे हर सम समझ में नहीं आया क्योंकि आपको क्रोमा स्टूडियो में खुद बनाने पड़ते हैं एक और आपको वह भी दिखा देता हूं एडवांस के अंदर यह है भाई पता नहीं कितना हाई लेवल सॉफ्टेर है एक छोटे से चोटी जगा को कस्चमाइस कर सकते हो इतना तो दे अब कि न है कर सकते होोगे कि दिखाता हूं तो में एक साथ आता है रियाकटव आप साथ में सद्वेशन में भी सेठ कर सकते हो कि ज्यादा देर तक चले या फिर आपके शौट टर्म में चले वो आपके हाथ में आपको कैसे रखना है रियक्टव फिर है स्पेक्ट्रम साइक्लिंग इसके अंदर पूरा का पूरा एक और जीबी की साइकल घूमेगी आप देख सकते हो कलर चेंज होते जा रहे हैं फिर है है वह इस चाठिक इफेक्टहूं और उसके बाद है और रेक्षाण भीसेट्व राइफ्ट जाना रहा भितो और और प्री। तो गाइस को से इसके एफेक्स और यह जब यह जो और क्रिएट करता है अगर आपके पास एक ब्लाक कलर का सर्फेस है मेरे पास तो यह वाइट पर यह बहुत ही प्यारा और क्रिएट करेगा तो यह बहुत दूर तक स्प्रेड और यह जो स्ट्रिफ है और सबसे लाज में क्यालिब्रेशन देखने के लिए मिलेगा स्मार्ट ट्रैकिंग और मैनुल ट्रैकिंग देखने के लिए मिलेगी यानि जब आप गेम खेलोगे तो अगर हवा के अंदर आपका माउस है तो तीन एमेम तक भी अगर आप तो गाइस हम आ चुके हैं वैलोरेंट के अंदर और अब मैं आपको वैलोरेंट के अंदर दिखाने जा रहा हूँ अपना इस माउस के साथ एक गेम प्ले और अपना एक्सपीरियंस शेयर गरूँगा कि आखिर मेरे वह एक्सपीरियंस कैसा रहता है एक e-sports गेम के अंदर इस वाले माउस के साथ तो गाइस जैसा कि आपने देखा अभी अभी कि मैंने आपके सामने पूरा मैच खेला और लिटरल ही बता रहा हूँ इसकी जो फील है वह बहुत ज्यादा प्यारी और सबूत आपके सामने अगाली त्यादा माउस के माँस के अंदर की मानना पड़ेका बहुत ही प्यारा माउस है और गेमिंग के लिए और परक्षेंट रिकमेंडेड यह और भाई अगर गेमिंग के लिए रिकमेंडेड है तो इस वीडियो में था इतना ही जल्दी चलते कॉन्क्लूजिन पर तो थैंक यू गाइज वाचिंग इस वीडियो और कैसा लगा आपको अरेजर का बैसलिक्स भी थ्री मुझे प्लीज कॉमेंट में बताना कि अगर आपको दो मिले ना तो दो मिनट से पहले ले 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 इतनी प्यारी फील इतनी प्यारी लुक्स इतनी प्यारी आरजीव लाइटिंग कोन यूज करेगा और साथ मिल अनलिमिट्ट स्क्रोलिंग वी लॉजिटेक का जी फाइव ओर टू हमारा वह भी तो फीचर देखने के लिए मिलता है तो गाल्स कैसी लगे वीडियो प्लीज कॉमेंट से बताना और अगर अगर आपको मेरे ऐसी वीडियो पसंद आती है तो ओपन बॉक्स तो आप लोग बताना कैसा लग रहा है आपको ऐसा कॉंटेंट अगर ऐसा पसंद आता है तो कॉमेंट में बताते रहना देखो मैं दुखान का नाम डिस्क्लोज नहीं कर सकता को कि मुझे उन्होंने थोड़ा मना करा है तो आपसे रिकुएस्ट है कि अपनी झाल